शिवसेना प्रमुख उदव ठाकरे ने शपत लेली है। मगर मुख्यमंत्री के तौर पर अब उनके सामने चुनौतियां कम नहीं होगी। राज्ये पर कर्ज सहकारी संगों का खस्ता हाल जैसे कई मुद्दों पर उन्हें तेजी से सुधार करना होगा। सूखा और किसानों की खुदखुशी भी एहम मुद्दे हैं। तेरवे नंबर पर प्रती व्यक्ती सरकारी खर्चे के मामले में 5.7 प्रतिशत बिरोजगारी दर है। महराश्ये में दूसरा बड़ा कर्जदार राज्य है। 4.7 लाख करोड रुपे का कर्ज परदेश पर है। यूपी का 4.7 लाख करोड है। 1.8 लाख करोड कर्ज था 10 साल पहले और 40.000 करोड हर साल का ब्याच। 4 सालों से सूखे की मार बे मौसम बारिश से इस साल 95.4 तीन लाख हेक्टेर फसल बरबाद और सूखा। 10.000 करोड रुपे की दरकार 36 में से 30 जिले आपदा से प्रभावित। 15.356 किसानों ने आत्मा हत्या की पिछले छे सालों में, 1200 से अधिक किसानों ने खुदखुशी की 2019 में अक्टूबर तक सहकारी संगों का बुरा हाल 38.342 करोड रुपे कर्ज फसा सहकारी बैंकों का 4.355 करोड रुपे का PMC बैंक घोटाला इस साल 2014 में चुनाव से पहले NCP कॉंग्रेज ने मुस्लिमों को शिक्षा रोजगार को 5% कोटा दिया भाजपा शिर्फ सेना सरकार आते ही कोटा खतम हो गया, अब उदव के लिए यह बड़ी चुनाथी होगी सडक परिवहन 50,000 करोड रुपे से तयार हो रहा मुंबाई नाकपूर एक्स्प्रेस 10,000 करोड पहले ही खर्च हो चुके है, इस वज़ह से प्रोजेक्ट से पीछे हटना मुश्किल होगा बुलेट ट्रेन मुंबई एहमदबाद के बीच एक लाक करोड का बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी चुनाथी है 5,000 करोड देने है महराश्टर को भूमी अधिग्रहन का भी विरोध ऐसी ही कई चुनाथियों का सामना करना पड़ेगा उदव सरकार को नाकपूर पुलिस ने यहां की एक इस्थानी अदालत दुआरा महराश्टर के पूर्व मुख्यमंत्री देविंदर फर्नवीस के नाम जारी समन की भृस्पतिवार 28 नवेंबर को तामिल की फर्नवीस दुआरा चुनावी हल्फ नामे में अपनी खिलाफ दो अपराधिक मुकदमों के बारे में सूचनाय छिपाने के आरोप से जुड़ा मामला है इसी मामले में समन की तामिल हुई है सदर्थाने के एक अधिकारी ने बताये कि यहां फर्नवीस के घर पर समन की तामिल की गई यह घटना करम ऐसे वक्त हुआ जब महराश्ट्र में उद्वठाकरे के नित्रत्व में शिवसेना, रांकपा, कॉंग्रेस, गडबंधन ने सरकार बनाई है मेजिस्ट्रेटरी अधालत ने एक नवेंबर को एक याचिका पर फिर से सुनवाई शुरू की थी जिसमें भाजपा नीता के खिलाफ कथित तौर पर सुचनाय छिपाने के लिए अपराधिक कारवाई की मांग की गई थी शहर के वकील सतीश उके ने अधालत में एक याचिका दायर कर फरणवीज के खिलाफ अपराधिक कारवाई शुरू करने की मांग की थी बंबाई उचनयायाले ने उके की याचिका खारिच करके नीचली अधालत के फैसले को बरकरा रखा था लेकिन उचितमनयायाले ने एक अक्टूबर को मेजिस्ट्रेटरी अधालत को उके द्वारा दी गई आचिका पर सुनवाई के लिए आगे बढ़ने का निर्देश दिया था फरणवीज के खिलाफ 1996 और 1998 में जाल साजी और धोका धड़ी के मामले दर्ज किये गए थे लेकिन दोनों मामले में आरोप नहीं तै किये गए थे उके ने आरोप लगाया था कि फरणवीज ने अपनी चुनावी हल्फनामे में इस सूचना का खुलासा नहीं किया राब मंदिर आंदोलन के नायक अशोक सिंगल ने सब्तरिशी देव रहा बाबा के निर्देश पर नई अयोध्या बसाने का सौपन देखा था उन्होंने सर्यू नदी की तलहटी में समाई हजारो एकड़ भूमी पर नवीन अयोध्या की कलपना को मूरत रूप देने के लिए पूरा मास्टर प्लैन भी तयार कराया था इस मास्टर प्लैन को उन्होंने वर्ष 1998 से 1999 में ततकालीन कल्यान सरकार को सौपा था लेकिन राजनीतिक उठापटक के कारण परस्ताव फाइलों में ही धूल फाकता रह गया इस योजना पर अब मुखे मंत्री योगिया दित्यनाथ ने आगे एक अदम बढ़ाया है इसके लिए अयोध्या के उस पार की जमीनों के अधिग्रहन की प्रिष्ट भूमी तयार ह गई है शासन के निर्देश पर गौंडा प्रशासन की ओर से तरब गंज तहसील के दुर्गा गंज मांजा वा बहेशपूर ग्राम सभा की करीब साड़े आठ सौ हेक्टेर जमीनों की नाप जोख की शुरुवात हो गई है इसकी पुष्टी अधिकारिक स्तर पर की गई है तरब गंज तहसील के SDM ने बताया की शासन के निर्देश पर दो ग्राम पंचायतों मेस्तित 860.469 हेक्टेर भूमी चिनहित कर अखाया भेज दी गई है इससे पहले जिलापर शासन की ओर से सदर तहसील के अंत्रगत मांजा जम्थारा शेत्र मेस्तित नजूल विभाग क करीब 300 हेक्टेर जमीन का प्रस्ताव पहले ही भेजा जा चुका है मंदिर आंदोलन के पुर्धा महंत राम चंद्र दास परम हंस के पूर्णे तीथी पर उन्हें शरधांजली अर्पित करने अगस्त महा के आरंब में अयोध्या आये मुख्यमंत्री को प्रस्तावित स्थ का निरिक्षन भी करवाया जा चुका है भगवान राम की विश्व की सबसे उची प्रतिमा के स्थापना के स्थल के रूप में भी जिला प्रशासन इसी स्थान पर विशेश जोर दे रहा है वह भी तब जबकि मुख्यमंत्री योगी ने सौयम मीरा पुर्धुआबा शेत उनके प्रस्ताव परशासन की ओर से तक्निकी कमीटी का गठन किया गया इस कमीटी की ओर से प्रस्तावित स्तल का भौतिक स्त्यापन किया जा चुका है अमेरिकी राश्ट्रपती डॉनार्ड ट्रंप ने बुद्धवार 27 नेवंबर को हॉंग कॉंग कॉंग में लोकतंत्र और मानव अधिकार के समर्थन वाले एक विधेयक पर हस्ताक्षर कर दिये इस विधेयक के तहत हॉंग कॉंग में लोकतंद्र समर्थकों के मानव अधिकारों का हनन करने वाले अधिकारियों पर पाबंदियां लगाने का परस्ताव है। अमेरिकी संसत के दोनों सदनों प्रतिनिधी सभा और सिनेट से यह विधेयक पारित हो चुका है। प्रतिनिधी सभा में इस विधेयक के समर्थन में 470 वोट पड़े और विरोध में सिर्फ एक वही सिनेट में यह विधेयक सर्वसमीती से पारित हुआ। हस्ताक्षर नहीं करेंगे। अमेरिका के राष्ट्रपती डोनाल्ड टरंप ने हॉंग कॉंग में लोगतंत्र की मांग के लिए चल रहे परदरशनों का समर्थन करनी संबंधी एक विधेयक पर हस्ताक्षर कर दिये हैं। जिससे चीन बेहत खपा है और उसने अमेरिका के खिलाव जवाबी कारवाई करने की धमकी दी है। चीन की विधेश मंतराली ने एक बयान में कहा कि इसकी प्रकरती अतियंत घ्रिनित है और इसके इरादे बेहत भ्यावे है। मंच के राश्ट्रिय अध्यक्ष आजम खान ने सुप्रीम कोड के फैसले का स्वागत करते हुए कहा पूरे देश ने इसको स्विकार किया है। इस योजना पर अब मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ ने आगे कदम बढ़ाया है। के लिए योध्या के उसपार की जमीनों के अधिग्रहन की प्रिष्ट भूमी तयार हो गई है। शासन के निर्देश पर गौंडा प्रशासन की ओर से तरब गंज तहसील के दुर्गा गंज मांजा वा महेशपूर ग्राम सभा की करीब शाड़े आठ सो हेक्टेर जमीनों की नाप जोग की शुरुवात हो गई है। इसकी पुष्टी अधिकारिक स्तर पर की गई है। है झाल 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 झाल